हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं इंद्रजीत और आप लोगों का मेरे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सरकारी स्कूल के चपरासी का फॉर्म फिलअप करेंगे। वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूं, आप वहां जा कर के अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फॉर्म फिलअप करने से पहले हम इस वैकेंसी की पात्रता जान लेते हैं, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, इसका जो मटेरियल है वह जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए, क्वालिफिकेशन की बात करें तो दसवीं पास अभ्यर्थी है वह अपना आवेदन कर सकते हैं। उम्र की बात करें तो 18 से 45 वर्ष के अभ्यर्थी वह अपना आवेदन कर सकते हैं। फीस की बात करें तो एस सी एस टी के लिए दो सौ पचास रुपये और जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये फीस है। हम इस वीडियो में आपको ऑनलाइन आवेदन करना सिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर्सन नेम वाले ऑप्शन पर आपको अपना जो टेंथ में मार्कशीट में, दसवीं की मार्कशीट में वह नाम आपको दर्ज कर देना है। ऑर्गेनाइजेशन ओके नेम में आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डालना है प्यून, ओके प्यून डाल देना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी नंबर डालना है। यूज़र नेम में अपना खुद का नाम डाल दीजिएगा। एक पासवर्ड बना लीजिएगा, जैसे आपका नाम राम है तो आप पासवर्ड बनाएंगे Ram one two three at the rate. दोबारा से आप अपना जो पासवर्ड है वो बना लीजिएगा Ram one two three at the rate, इस प्रकार से। वो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देता हूँ फ्रेंड्स, भारत के जितने भी नागरिक हैं वो अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और पदों की बात करें तो यहाँ पर एक लाख पचास हज़ार पद हैं। ठीक, एक लाख पचास हज़ार पदों पर जो इंडिया के नागरिक हैं सभी सरकारी स्कूलों में यहाँ पर भर्ती है और सभी नागरिक अपना आवेदन कर सकते हैं। ठीक, भारत का कोई भी नागरिक यहाँ पर आकर के आप अपना आवेदन कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से आप अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद आगे की स्टेप बताता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ से हम रजिस्ट्रेशन करके क्लोज कर देते हैं। अब देखिए फ्रेंड, जैसे आप रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। नेक्स्ट पेज पर सबसे पहले आप स्कूल टाइप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल सिलेक्ट करेंगे। ठीक, यहाँ पर आप अपना नज़दीकी स्कूल का जो कोड नंबर है, नज़दीकी स्कूल का कोड नंबर आप पता कर लीजिएगा, आप कहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं।
जो भी स्कूल में आप आवेदन करना चाहते हैं वहाँ का आप कोड दर्ज कीजिएगा। उसके बाद आप डाइस कोड वहाँ का एंटर कीजिएगा, जो भी स्कूल का डाइस कोड है। उसके बाद आप मीडियम सिलेक्ट कीजिएगा, हिंदी, इंग्लिश, जो भी आपकी लैंग्वेज है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू। तो आप की अगर हिंदी इंग्लिश तो आप यहाँ पर हिंदी सिलेक्ट किस कर सकते हैं। स्कूल एजुकेशन टाइप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे कि आप बच्चों को पढ़ाएंगे। यहाँ पर बालक बालिका दोनों को पढ़ाना चाहते हैं तो सी ओ ई डी थर्ड वाला एक ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। ओके, इस प्रकार से स्टेटमेंट ईयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ईयर सिलेक्ट करेंगे। ओके, यहाँ पर स्कूल का ईयर सिलेक्ट करेंगे जब भी स्कूल ओपन हुई है। उसके बाद यहाँ पर आप बोर्ड सिलेक्ट करेंगे, कौन सी बोर्ड है, एमपी बोर्ड, जो भी बोर्ड है, यूपी बोर्ड या अदर है, तो जिस भी बोर्ड से हो आप अपने बोर्ड सिलेक्ट करेंगे। स्कूल का नाम आप दर्ज करेंगे, जहाँ पर भी आप आवेदन करना चाहते हैं वहाँ पर आप अपना स्कूल का नाम दर्ज करेंगे। उसके बाद आप एड्रेस एंटर करेंगे, स्टेट सिलेक्ट करेंगे, ओके, ज़िला सिलेक्ट करेंगे, आप जिस भी ज़िले के रहने वाले हो। उसके बाद आप ब्लॉक सिलेक्ट करेंगे, एरिया सिलेक्ट करेंगे, आप ग्रामीण हो तो रूरल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, शहरी क्षेत्र के हो तो अर्बन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके, रीजन में आप नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत, ग्राम पंचायत आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिटी में आप अपना सिटी का नाम दर्ज करेंगे, अगर आप गांव का नाम दर्ज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पिन कोड नंबर यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है, आपका जो भी पिन कोड है। आप जहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं वहाँ के प्रिंसिपल का, वहाँ का प्रिंसिपल है उसका आपको पूरा नाम यहाँ पर दर्ज करना है। उसके नंबर, मोबाइल नंबर हो तो आपको दर्ज करना अति आवश्यक है। ओके, अब यहाँ पर अपना नंबर, मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे। अगर आपके पास फैक्स नंबर हो तो दर्ज कर सकते हैं। अपना ईमेल आईडी दर्ज करेंगे। यहाँ पर अगर आपके पास एक एमपी ऑनलाइन का जो फॉर्म है, एमपी ऑनलाइन की जो कियोस्क आईडी है या उसकी वेबसाइट है तो वो दर्ज कर सकते हैं। या फिर फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई सी भी वेबसाइट, फेसबुक, व्हाट्सअप या कोई सी भी एक लिंक हो तो यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। आपकी कोई सी भी सोशल मीडिया की लिंक आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा।
अब देखिए यहाँ पर बैंक डिटेल इसलिए मांगा गया है क्योंकि आपकी जो फीस है वो रिफ़ंड कर दी जाएगी, वापस कर दी जाएगी। तो आपको बैंक डिटेल में बैंक का नाम दर्ज करना है, आईएफएससी कोड दर्ज करना है, ब्रांच का नाम दर्ज करना है, ब्रांच कोड दर्ज करना है, अकाउंट होल्डर में आपका पूरा नाम दर्ज करना है। उसके बाद आपको अकाउंट नंबर दर्ज कर देना है। उसके बाद अबाउट स्कूल वाले ऑप्शन के बारे में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप स्कूल के बारे में लिखिएगा कि स्कूल के बारे में आपको बताना है, स्कूल के बारे में आप जो भी जानकारी देना चाहते हैं तो यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बारे में, स्कूल के बारे में आप पूरी जानकारी दर्ज कीजिएगा कि स्कूल कहाँ पे है और मैं इस पद के लिए आवेदन करना चाहता हूँ। उसके बाद आप फ़ोटो चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपनी फ़ोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद प्रिंसिपल के जो फ़ोटो है आप अपलोड कर सकते हैं, उसके उनके सिग्नेचर अपलोड करेंगे। ओके, यहाँ पर एक जो भी अपना पासवर्ड एक बना रखा है दोबारा से एक पासवर्ड बना लीजिएगा। जैसे आपका नाम राम वन टू थ्री है तो राम वन टू थ्री डाल दीजिएगा, दोबारा से डाल दीजिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये, पोर्टल पचास रुपये और यहाँ पर जीरो जी एस टी है जीरो। ओके, यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन फीडबैक डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर किसके ज़रिए आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, कियोस्क एम पी ऑनलाइन के माध्यम से या फिर आप खुद, तो सेल्फ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, या अदर हो तो अदर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रेफरेंस है डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर डाल दीजिएगा आप किसके थ्रू आप डाल फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं। सेल्फ तो यहाँ पर आप सेल्फ डाल दीजिएगा, या फिर आप कियोस्क के माध्यम से डालना चाहते हैं, फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो कियोस्क एम पी ऑनलाइन डाल दीजिएगा। जो वेरिफिकेशन कोड नंबर है आप यहाँ पर फिल कीजिएगा और सबमिट बॉक्स पर यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप्स आपकी आ जाएगी। यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप आपकी आएगी फीस पेमेंट की और रिसिप्ट की पेमेंट की आपकी ऑप्शन की जो आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपना रिसिप्ट निकाल लेना है। ओके, उसके बाद वेरिफिकेशन करना है और इनएक्टिवेट अगर हुआ है तो आपको उसको एक्टिवेट कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।